तो आज है हमारे पास फोटो कार्ड के तरब से आने वाला टेलेस्कोब जिसका नाम है सेलस्ट्रॉन पावर सीकर 76 रेजेड तो आज की इस वीडियो में इसी सेलस्ट्रॉन पावर सीकर 70SZ का फुल रिव्यू देने वाला हूँ और हमारे पास जो पोलेक्स का 76 mm वाला टेलेस्कोब है उससे कंपरेजन भी करके दिखाऊंगा तो ये वीडियो में लिए तीन फैक्टर पे डिपेंड है पहला है अन्वा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जिसका नाम है टेस्टिंग उसमें मैं आपको सबसे पहले प्लानेटरी करूंगा इस टेलेस्कोब से देखता हूं कितना ज्यादा बेनिफीसल साबित हो पाता है प्लानेटरी के अंदर और फिर डीप कहें करूंगा फिर इसके बाद आई करने वाले हों 10,000 के प्राइस सेग्मेंट के अंदर तो यह वीडियो आप लोगों के लिए तो चले दूस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो अंबॉक्सिंग से स्टार्ट करते हैं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मुझे फोटो कार्ट से यह बॉक्स रिसीब हुआ है इसमें क्या है अभी खोल के पता चलेगा तो चलिए जल्दी से पॉलितिन को अन्रैप कर लिया जाए पॉलितिन अन्रैप करने के बाद कौन से ब्रैंड का टेलेस्कोप ही यह पता चल जाता है जो कि सेलस्ट्रॉन ब्रैंड का टेलेस्कोप हमको यहाँ पर भेजा है फोटो कार्ड ने और जो पैगजिंग है काफी गजब की करिये फोटो कार्ड ने तो यहाँ पर हम लोग अ Celestron की .com वाल ये link देखने को मिलती है यहाँ पर बता रहा है कि आप यहाँ से Swapping कर सकते हो लेकिन मेरा recommendation यह है कि आप फोटकाट चे बाई करो आपको value for money product देखने को मिल जाएगा तीसरी चीज मुझे एक CD देखने को हो जाता है किसी beginner के लिए अगर उसको टेलिस्कोप assemble नहीं करने आता है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है तो उसको fake किएगा मत और पचवा एक और instruction manual यहाँ पर दिया गया है यहाँ पर refractor और refractor दोनों का manual यहाँ पर है आप दोनों सीख सकते हो कैसे assemble करा जाता है तो यह भी काफी ज़्यादे important हो जाता है तो आप अपने पास जरूर रखिएगा तो चलिए अपने carton ओले box से अपने main box को लिकालते हैं box को open करने के बाद हमको यहाँ 3 carton box देखने को मिलता है मैं एक एक करके open करता हूँ तीनों को first box में हमको accessories देखने को मिलती है तो आप लोग यहाँ पर देखो उसमें काफी सारे चीज़े देखने को मिल रही है और इसमें कई तरीकिये का IPS and finder scope और भी काफी चीज़े मिलती जो कि मैं वीडियो में आगे discuss करूंगा now it's time to unbox the tripod तो हमारा जो ट्राइपोड है वो लिकल रहा है और जो ट्राइपोड यहाँ पर दिया गया है पहुती गौजब क्वालिटी का इसमें प्रोवाइट करा गया है ट्राइपोड हाँ एक और बात इसकी जो बिल्ड क्वाल्टी बताया जाता है कि काफी अच्छी दी गई है लेकिन ओपेंड करने के बाद ही पता से लेगा कि बिल्ड क्यासी है बॉक्स ओपेंड करने के बाद यहाँ पर हमको ट्राइपोड का एकदम गजब का लुग सब्सक्राइब करते हैं तो फाइनली हमारे यह मेन बॉक्स है जिसके अंदर ऑप्टिकल ट्यूब है मतब हमारे टेलिसकोप है इसके अंदर ऐसा भी कह सकते हो कि हमारा इसके अंदर टाइम मसीन है जो की पास्ट के चीज़ों को देखता है तो यहाँ पर मैं जल्दी से इस फोटो कार्ट की उन्बॉक्सिंग के बाद जितने भी पार्ट्स हमारे लिख ले हैं बॉक्स के अंदर से सारे को जल्दी से मैं असेंबल करता हूँ तो यहाँ पर हमें 5X finderscope देखने को मिलता है जो कि काफी decent सा है तो चली अपने telescope पर इसको लगाते हैं तो यहाँ पर आपको दो स्कूरूस देखने को मिलता है टेकनीक है कि यहां पर आपको कोई wide field of view वाली IPs लेने नी है तो मेरे पास यहां पर 20 mm की IPs है तो मैं सबसे पहले उस IPs को अपने telescope में लगादर किसी object को point करूँगा जब वो object आपके IPs में दिखने लगे तो आपको फिर अपना finder scope को align करना है उस object से जो आपके IPs में दिखरा है तो आपको उपर यह 3 screws देखने को मिलेंगे इसी के मदद से आपका finder scope align हो पाएगा फोकसर की बात करी जाए तो आपको यहां पर 1.25 इंचेस की फोकसर देखने को मिलेगा बाक्स के अंदर आपको तीन accessories और देखने को मिलती है दो आइपीज और एक बालो लेंज और एक जो आइपीज है वो 20 mm की है जो की blue coating के साथ आती है आपको इसमें zero chromatic aberration तो नहीं देखने को मिलेगा लेकिन आपको थोड़ा सा chromatic aberration देखने को मिल सकता है जब हम लोग moon की testing करेंगे तब हम लोग try करेंगे देखते हैं कितना chromatic aberration आता है और साथ ही में आपको 4 mm की IPS देखने को मिलेगी और जो की काफी decent सी image लिकाल के दे देता है और साथ में आपको एक बालो lens भी देखने को मिल जाता है जो कि price की हिसाब से काफी अच्छा दिया गया है यहाँ पर बालो lens यहाँ पर मुझे एक अच्छी चीज देखने को मिली आपको इसके अंदर slow motion knob भी देखने को मिलता है azimuth mound के अंदर सोची आपको यहाँ पर azimuth mound के अंदर slow motion knob भी दिया जा रहा है जिसके मतद से अपने आप telescope को उपर नीचे कर सकते हो जो की काफी अच्छी बात है आप लोग जाके जरूर देखिएगा एक बर विजिट करके देखिए मैंने सब चीजों को capture करके रखा है focal ratio की बात करें तो focal ratio F9 है और आप लोग इससे maximum 10 magnitude टक की light आप लोग देख सकते हो कॉलीमेशन की अधर बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अपना telescope का कोलिमेट भी कर सकते हो पानली अब बात कर लेते हैं इसके build quality के बारे में तो आपको यहाँ पर almonium tripod टेखने को मिलेगा जो की double almonium rod के साथ आता है अगर compare करें अपने पिछले वाले telescope से तो उसमें भी almonium rod था लेकिन वहाँ पर क्या था कि एक ही rod टेखने को मिल रहा था लेकिन यहाँ पर आपको double support टेखने को मिलेगा अगर थोड़ी सी भी हावा चाल जाती थी जो हमारा tripod है वो हुलने लगता था तो हमारी images clear नहीं आती थी लेकिन इस tripod में ऐसा कुछ नहीं है आप लोग अराम से आपने telescope को use कर सकते हो बिना wobble करें color की अगर बात करी जाए तो आपको यहाँ पर black oil paint color देखने को मिलेगा जो की काफी गजब का texture देता है जो आप इसे दूप में लेके जाओगे तो यह काफी गजब का sign मारता है so finally अब बारी आती है testing की testing सबसे जादा important होता है एक telescope के लिए तो अभी दिन का समय हो रहा है तो सबसे पहले मैं अपने telescope को लेकर छट पर चलता हूँ वहां से मैं आप कोई दूर की चीज़ दिखाने की कोसिस करता हूँ तो यहाँ छट से 8 km दूर एक tower है आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हो हम लोग आपको इसको telescope से दिखाने वाले हैं तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छा view देखने को मिल रहा है उदर थोड़ा सा foggy लग रहा है इसके वज़े से आपको थोड़ा सा blurring दिखेगा लेकिन काफी अच्छा result आ रहा है और अगर आप लोगों को wildlife photographic अनी है तब भी आप इस telescope का use कर सकते हो आपको कोई भी पच्छी पर अपना telescope को point कर देना है मैंने करीब दो तीन birds का वीडियो capture करा है आप लोग इसको देखकर enjoy कर और जो quality यह वो भी अच्छी आ रही है अगर आप लोगों को दिन में कुछ capture करना है तब आप birds वगेरा capture कर सकते हो इस telescope से भी sun को देखेंगे sun भी आप capture कर सकते हो दिन में sun को भी मैं इसी वीडियो में capture कर यह दिखाने वाला हूँ and this is the human photography यह भी काफी अच्छी DSLR जैसी photo capture कर लेता है मैं आपको भी थोड़ी दर पहले landscape के अंदर काफी सारे चीजे दिखाया जैसे मैं आपको घर दिखाया बर्ड दिखाया तो अब मैं आपको बहुत ही खतरनास चीज़ दिखाने वाला हूँ मैं आपको बहुत ही खतरनाक चीज़ दिखाने वाला हूँ sun capture करके दिखाने वाला हूँ देख सकते हैं आपर warning लिखी गई है इस telescope से direct आप sun को नहीं देख सकते तो अब हम लोग क्या करें अब हम लोगों को समझ नहीं आ रहा है लेकिन हम लोग तो sun capture करके जरूर दिखाने वाले हैं तो हम लोगों के पास एक idea है हम हमारा एक ब्रदर है उसके channel का नाम है astro aros उसने solar filter buy करा है तो मैं उसके घर जाता हूँ और जल्देश उसके पास से लेकर आता हूँ आप लोग यहां पर देख सकते हैं astro aros का solar filter है मैं इस telescope के उपर solar filter लगाऊंगा फिर मैं आपको sun capture करके दिखाता हूँ तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं आपर sun दिखने लगाए कितना गजब का दिखरा है मज़ा ही आ गया यार दोफ्तों आप रात में मिला जाए तो planetary को capture करने के लिए हमारे पास एक 4 mm की IPs है और एक 20 mm की IPs है और साथ में आपको एक बालो लेंस देखने को मिलता है तो mainly मैं आपको Jupiter और Saturn 4 mm की IPs से capture करके दिखाने वाला हूँ तो चलि दोस्तों बाहर और capture करना start करते हैं काफी देर align करने के बाद हमारा Jupiter भी frame में आ गया था और Saturn भी frame में आ गया था मैंने दोनों का data जितना अच्छा हो सकता था मैंने capture कर लिया अब चलता हूँ उसको process करता हूँ फिर आपको result से मिलवाता हूँ और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं live view के अंदर Jupiter और Jupiter के moons कितने प्यारे लग रहे हैं देखने में तो यहाँ पर मैं सोच रहा था कि live view में ही इतना अच्छा result मिला है तो एक बार process करके देखते हैं तो मैंने Saturn और Jupiter को दोनों एक एक करके process करा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह फर्स्ट इंप्रेशन है Saturn का जो की काफी गजब का लग रहा है हम लोग expect नहीं करे थे कि इतना अच्छा result भी आ सकता है Celestron Power Seeker 76 mm से और Jupiter का भी आप result देख सकते हो यहाँ पर इसके clouds bands भी दिख रहा हैं काफी गजब के लग रहे हैं देखने में और एक और चीज मैंने एक चीज और capture करी है यहाँ पर Jupiter का जो moon है यूरोपा मैंने उसको काफी detail में तो नहीं capture करा है लेकिन मैं जब प्रोसेस कर रहा था Jupiter को तो मैंने उसको थोड़ा सो crop करके थोड़ा सा enhance करा है तो यह देख सकते ही यूरोपा का first impression है Celestron Power Seeker 76 एजट से तो साथी साथ हम लोगों ने सोचा कि moon भी capture कर लिया जाए तो हम लोगों ने अपने telescope को एकदम अच्छे से collimate करा था जिसके वज़े से यहाँ पर आपको zero chromatic aberration देखने को मिल रहा है लेकिन आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल रहा होगा राइट सेड में देखो आपको little bit chromatic aberration मिल रहा है लेकिन यहाँ पर जो view देखने को मिल रहा है moon का काफी hard touching है और इस moon को देखकर मुझे काफी ज़्यादा मज़ा आ गया तो मैंने सोचा नहीं था कि इतना detail view भी आ सकता है लेकिन यहाँ पर इस telescope बहुत अच्छे तरीके से work कर रहा है अपने हर segment में वह बाजी मार रहा है तो अब बारियाती deep sky गी दोस्तों deep sky बहुत ही ज़्यादा important होता है अगर आप लोग planetary से ठक चुगे होगे moon photography से ठक चुगे होगे तो आपके पैस बसता एक ही option है जो कि deep sky object है और आप लोग यह भी जानते होगे कि universe के अंदर कितने लाखों deep sky object है जो कि आप गीन भी नहीं सकते तो सबसे पहले अगर आपको deep sky के अंदर गुसना है तो आपको beginner level से start करना पड़ेगा आप लोग जानते होंगे जो orange constellation है वो इतना ज्यादा popular है और उसका जो nebula है orange nebula वो भी इतना ज्यादा popular है सब को पता होगा कि वो क्या है तो आपको सबसे पहले अपना telescope उस direction में point करना पड़ेगा जिस direction में orange nebula है तो मैंने उस direction में point करके काफी multiple sorts लिये मैंने जब stack करा deep sky stagger के अंदर तो वो frames को reject कर दे रहा था किन हम लोगों ने जितना हो सकता था हमारे telescope से हम लोगों ने long exposure लिया single sort के ये अंदर देख सकते हूँ कितना अच्छा colors लिकल कर आये है और orange nebula के अंदर ये चीजम को काफी ज्यादा पसंद आया और जो हमारा second deep sky object है उसका नाव है paladis cluster जो की टारस constellation में आता है उसको भी आप लोग बहुत easy तरीके से capture कर सकते हो तो मैं जिदना भी data record करा है मैं आपको screen पर लगा के दिखाता हूँ तो weather is pretty awesome और काफी दिनों बाद इतना clear skies देखने को मिल रहा है अगर आप लोगों को Celestron Power Seeker 76 AZ का unboxing पसंद आया पसंद आया है उसके planetary images और deep sky images पसंद आया है तो अगर आप लोगों को यह buy करना है तो आपको कर दो आपको